तो लीजिए दोस्तों, आपके लिए एक और शॉर्ट ट्रिक lucy poems के ऊपर। आपसे बार-बार आपको ये ध्यान रखने में परेशानी होती है कि लूसी पोएम कौन सी हैं और कब कब उनकी जो पब्लिकेशन डेट है वो कब कब है। तो इस छोटी सी शॉर्ट ट्रिक के साथ दोस्तों मैं आपके सामने हूँ और इस शॉर्ट ट्रिक को यदि आप याद रखेंगे तो आसानी से देखिए आपको सारी जो पोएम्स हैं lucy poems वो याद हो जाएंगी और उनका पब्लिकेशन का जो ईयर है दोस्तों वो भी आपको आसानी से याद होगा। तो आइए चलते हैं इस ट्रिक की ओर। देखिए दोस्तों, ये एक सेंटेंस है, पूरा एक सेंटेंस आप ध्यान रख सकते हैं। वह तीन सालों तक अनचले रास्तों पर अनजाने लोगों के बीच अजीब नींद में सोती रही। बिल्कुल सिंपल सा सीधा सीधा सेंटेंस है दोस्तों। वह तीन सालों तक अनचले रास्तों पर अनजाने लोगों के बीच अजीब नींद में सोती रही। अब मैं आपको क्लेरिफाई करवाता हूँ। तीन सालों तक आपको मालूम है कविता का नाम three years she grew in sun and shower. आगे मैं अभी आपको लिस्ट दिखाऊंगा जो पोएम्स हैं। और अनचले रास्तों पर, तो आपको नाम ध्यान आ गया होगा, अनचले अनट्रोडन रास्ते वेज, तो अनट्रोडन वेज। देखिए यहाँ पर ये लिस्ट है ना, she dwelt among the untrodden ways. और उसके बाद दोस्तों अनजाने लोगों के बीच, तो she travelled among unknown man, unknown man आ गया, अनजाने लोग। और यहाँ पर दोस्तों दो शब्द हैं अजीब, तो अजीब कहते हैं strange, strange fits of passion have I known. और अगला है दोस्तों नींद, तो नींद से शुरुआत हो गई दोस्तों स्लम्बर, स्लम्बर मीठी नींद को कहा जाता है, तो आपको याद होगा a slumber did my spirit seal. अब एक चीज़ बड़ी स्पष्ट कर दूं दोस्तों यहाँ पर कि आपको ये कंफर्म होना चाहिए कि lucy poems में इन पांच कविताओं को ही शामिल किया जाता है। जो पोएम है लूसी ग्रे दोस्तों, उनको इसमें शामिल नहीं किया जाता। अब ये जो डेट्स है दोस्तों, इसको मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए इन कविताओं की lucy poems की जो रचना का वर्ष है दोस्तों वो सत्रह सौ अट्ठानवे से 1799 या यूँ कहिए कि 1800 तक माना जाता है। तो यहाँ पर आप एक साल का गैपिंग इसमें आप मान करके चलें, जो एग्जैक्ट है वैसे मैंने कोशिश की है उसी को मेंशन करने की, जो कई किताबों में दिया हुआ है दोस्तों। तो कई बार आप देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पे एक वैरायटी आपको मिल सकती है 1799। आइए देखते हैं। तो ये देखिए 1798 में लिखा गया और 1798 में ही पब्लिश्ड हुआ। और याद करना ये एल बी जो लिखा है ये आपको मालूम होगा लिरिकल बैलाड्स। अब आपको मालूम है कि 1798 में लिरिकल बैलाड्स पब्लिश हुआ है, तो ये पहली पोएम जो है 1798 में ही लिखी गई है। और 1798 का जो लिरिकल बैलाड्स है दोस्तों, थ्री इयर्स she grew, ये इसमें पब्लिश हुई है, यानी अनट्रोडन अनचले रास्ते, अनट्रोडन वेज 1798 में इसको लिखा गया। और 1800 का जो वॉल्यूम है दोस्तों लिरिकल बैलाड्स का, उसमें इसको पब्लिश किया गया है दूसरे वॉल्यूम में। इसके बाद आता है दोस्तों अनजाने लोगों के बीच, तो आपको मालूम है अननोन मैन 1801 में लिखा गया और 1807 में। अब जैसे ही आप 1807 देखते हैं तो आपको याद होना चाहिए कि 1807 में विलियम wordsworth का एक वॉल्यूम आया है जो कलेक्शंस है दोस्तों कि पोएम्स इन टू वॉल्यूम्स। तो ये इससे आप सीधा-सीधा याद रख सकते हैं कि पोएम कब पब्लिश हुई है। 1807 में एक वॉल्यूम आया इनका पोएम्स इन टू वॉल्यूम्स, उसमें इसको पब्लिश किया गया है। फिर है दोस्तों ये अजीब नींद, तो ये strange fits of passion have I known और slumber did my spirit seal 1798 में लिखे गए हैं दोस्तों, और 1800 के जो लिरिकल बैलाड्स है उसमें पब्लिश हुए हैं। तो देखिए ये 1800 में आया, ये 1800 में आया दोस्तों, दोनों ऊपर नीचे वाले जो हैं ये लिरिकल बैलाड्स के 1800 वाला जो वॉल्यूम है उसमें आए हैं। और पहला जो है दोस्तों ये 1798 में आया है और ये 1807 के पोएम्स इन टू वॉल्यूम्स में। सीधा सेंटेंस आपको याद भी हो गया होगा, वह 3 सालों तक अनचले रास्तों पर अनजाने लोगों के बीच अजीब नींद में सोती रही। तो ये है दोस्तों ट्रिक lucy poems की, एक बार लिख लीजिए, आपको याद हो जाएगा बड़ी ही आसानी से। ये डेट्स आपको याद होंगी, ये नाम आपको याद हो जाएंगे, अब कोई कन्फ्यूज़न आपको नहीं बचा होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.